फिर से एक बार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर आज फिर से मैं आप सभी के लिए बहुत ही महत्रपून वीडियो लेके आया हूँ, आज का जो मारा टॉपिक होने वाला है वो टॉपिक है आतंगवाद को लेके, देखें ये क्लास 12 के बहुत इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है तो आईए मैं आज आप सभी को आतंगवाद से रिलेटेट सारी जानकारी को बताता हूँ, जो आपके एक्जाम के लिए बहुत ही महत्रपून होने वाला है, चैप्टर को या टॉपिक को पढ़ाने से पहले मैं आपको कुछ आतंगवादी संगठन है, उनके द्वारा किया गया कू परिनाम है, मतलब ये वैसे लोग जिन्हों ने समाज में दैसत फैलाने का जिम्मेदारी ले लिया है, लोगों को डराने का जिम्मेदारी ले लिया है, सीधे साधे और आम नागरिकों को परसान करने का जिम्मेदार ले लिया, उनके द्वारा किया गया, यह कू कृत है, तो देखें, पहले स्लाइड में आप देख रहे हैं कि किस तरह से आतंकवादियों ने यहां पर बंब इस्टोट किया है, इसके आगे की स्लाइड में लेके चलते हैं, यह वो मतलब कहिए हराम खोर कहले जिए, कमीना कहल दीजे, ऐसे ही कुछ कमीने आतंकवादी संगठन के सरगना होते हैं, जो अपने कूप परिनाम को समाज में फैलाने के लिए, आम भोले भाले नागरी को निशाना बनाते हैं, बिल्डिंगों को ध्वस्त करते हैं, ऐसे जग़ों पे बंब ब्लाष्ट कर देते हैं, जहां पर मासून लोग होते हैं, उनकी जान चली जाती है, आगे की स्लाइड में देखे, ये हमारे भारत का सबसे बड़ा ताज होटेल है, जिसमें जो मुंबई में है, जहां पर ब्लाष्ट किया गया था, कुछ आतंकवादीों के द्वारा, आपने इसके बारे में आवस्त सु आगे की स्लाइड में दिखाना चाहेंगे, ये भी एक कुट्ता, कमीना, हराम खोर या फिर डैस, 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 आपके मन में जो भी आप भर सकते हैं, ये उसी लेवल का है, उसी गालियों को सुनने लाइक है, क्योंकि इसके द्वारा भी कई परकार के आतंकवादी संगठन चलाया जाते हैं, जिससे आम, जनता और मासूम लोगों को निशाना बनाया जाता है, आगे की स्लाइड में लेके चलते हैं, ये भी कुछ ऐसे ही आतंकवादी संगठन के सरगना हैं, इन दोनों का चेहरा देख लिए, ये मैं आपके जानकारी के लिए लाया हूँ, कि इनक इतनी सारे तस्वीरें, इतनी सारे फोटों, इतनी सारे हरामियों का फोटों देखने के बाद सबसे जो महत्कुन मुद्धा है, वो आता है हमारा आतंकवाद, आतंकवाद क्या है? इसे समझना जरूड़ी है, कौकि मेन टॉपिक जो हैं आपके स्लिबस में, वो कानून द्वारा मानता प्राप नहीं है ये गैर कानूनी है मतलब हमारे कानून के नियमों का उलंगन करके धजियां हुआ के जो काम किया जाता है उसे हम गैर कानूनी कहते हैं तो सबसे पहले लाइंड में आपको बताना है कि आतनकुबाद एक गैर कानूनीकार है जिसका मकस अंदर आम लोगों के अंदर हिंसा का डर पैदा करना है एक भोले भाले नागरी आम जनता मासूम लोगों के भीतर डर पैदा करना है डर समझ रहना तो डर पैदा करना होता है आतंकवाद एक सब्द मात्र नहीं है यह एक सब्द नहीं है इसका यह मानब जाती के लिए दुनिया का सबसे बड़ा खत्रा है इंसानों के लिए मानब जाती के लिए इंसानियत के लिए आज दुनिया में सबसे बड़ा खत्रा जो है वो आतंकवाद बनता जा रहा है जिसे मानब ने खुद रिमित किया है और यहां पे देखे इंसानों के द्वारा ही बनाया गया है यह किसी भागवान के या प्रकृति के या किसी अन लोगों जानवरों के द्वारा नहीं बनाया गया यह आतंक बाद जो है वो खुद मानब द्वारा बनाया गया है कोई भी एक इंसान या समूह मिलकर एक इंसान या उसका ग्रूप मिलकर क्या करता है यदि किसी जगह पर किसी अस्थान पर हिंसा फैलाता है मतलब लडाईया जगडा करता है दंगे करवाता है फसाद करवाता है चोरी करवाता है बलातकार करवाता है अपहरन करवाता है लडाई जगडा करवाता है बंबलास्ट करवाता ह hai तो यह सभी किस category में आएगगा आतंकवाद के category में आएगा इन सभी चीजों को हम क्या कहेंगे आतंकवाद कहेंगे बठागरत में अगर हम आतंकवाद के सिल्सिले को देखे तो भारत में नकसलबादियों द्वारा नकसलबारी वह पाष्टिन बंगाल मतलब बंगाल का एक छेतर है एक जिला है जहां से सबसे पहले शुरू हुआ था उसे हम नकसलवारी अंदोलन के नाम से भी जानते हैं जहां से पहली बार आतंकवादियों को देखा गया था उनी सौशनसट में पहली बार बंगाल के छेतर में कुछ लोग उगर हो गये बंगाल का जो छेत था नकसलवारी वहां के किसान जो के वह उगर हो गया मैंने आपको नकसलवारी और नकसलाइट के बारे में चेप्टर में डिटेल से पढ़ाया थी आपने वीडियो को नहीं देखा तो जरूर देखें उसमें आप वो पुरा डिटेल बताया गया है कि कैसे इन लो तो कि आतंकबादी कहने का मतलब है यह उगर हो गयते जहां तहां बंब इस्पोर्ट करना लोगों को मारना लोगों को परसान करना लोगों के अंदर दर्सत फैलाना यह सब जिस कैटूगेड़ी में आता है और बहुत अगर लोग ऐसा करता है तो नकसलवारी या अतंकबा जा रहा है या फैल रहा है इसे भी जानना जरूँ नहीं है तो कि आज कल के समय में बंदू, मसीन गन, तोपे, एटम बंब, हाइडोजन बंब, परमानु अथियार, मिसाई, आधी का अधिक मात्रा में निर्मान हो रहा है, बहुत अधिक मात्रा में इसका निर्मान किया जा और आम नागरी को उपर इसका प्रभाव डालके उसे डढ़ाते हैं, अबादी का तेजी से बढ़ना, जिस तरह से आज हमारी जन संक्या बढ़ती जा रही है, दिन परती दिन, ये भी एक कारण है, जिसके कारण आतंकवाद फैलता जारा और समस्या बनती जा रही है, इसक कुछ लोग गरीबी के कारण भी आतंकवादी समों को जोयन कर लेते हैं, तो ये राजनितिक, समाजिक और विवस्ता भी कारण है, इसके महत्कुन कारणों में आएगा, जिसके कारण लोग आतंकवादी बन जाते हैं, देश की विवस्ता के पर्ति और संतुष्ट होना, हम के हित में काम कर रहा है, तो इस और संतुष्टी में वो आतंकवाद को अपना लेते हैं, सिक्षा की कमी, बेसिक तो यही है, अगर आप पढ़े लिखे नहीं है, आपके पास ज्ञान नहीं है, तो ऐसे में आपको अगला व्यक्ति बहुत जल्दी घुमा सकता है, आपको को संतुष्만 आज आज आतंकवाद दिरे-दिरे समस्या बंती जा रही है, गलत संगती, यदी आप ऐसे लोगों के प्राफ्ट करिएंगे, यह एक कहावत है, अच्छे लोगों से तो आपको अच्छा जुन प्राफ्ट होगा, लेकिन यदी आप बुरे लोगों के साथ दोस् पूरे बन जाओ हुए तो इसलिए गभी-कभी गलत संगती के कारण भी लोग जो है वह आतंकवाद के चले जाते हैं जो भी एक महुत पुर्ण कारण है अक्सर आपने देखा हुआ कि कुछ जो है लोगों के द्वारा अक्सर जो है वह आतंकवाद की ट्रेनिंग दी आती है आतंकवाद को लेके उनके दिमाग में ब्रेन वास किया आता है यह सब गलत संगती के कारणी होता है और बहकावे में आना आपके मजबूरी का फायदा उठा के कोई वैक्ति यदि आपको बहकार है तो यह एक प्रमुख कारण बन जाता है आतंकवादी बनने का जाप्त होंगे आगे की स्लाइड में बढ़ते हैं आगे का स्लाइड हमारा कहता है आतंकवाद का असर या फिर दूस परिणाम आतंकवाद जो है इसके परिणाम क्या है इसके परिणाम क्या है इसे दिक्कते क्या-क्या उत्पन हो रही है क्या-क्या परसानिया उत्पन हो तो देखे, पुरा विश्व आज की समय में आतंकवाद की समस्या से परिशान है, ये केवल और केवल भारत की बात नहीं है, ये भारत की बात नहीं है, ये पुरा विश्व के ऊपर एक समस्या बना हुआ है, तो कोई भी अच्छूता नहीं है आतंकवाद से, आतंकवाद का क वो में डर पैदा हो जाता है, वो अपने राज देश को असुरक्षित महसूस करते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि वो सुरक्षित नहीं है, आतंकवाद के सामने कई बार सरकारे भी कमजोर दिखाई देती है, जिससे लोगों का सरकार पर भरोसा उठी आता है, कई बार सरकार योग को किया है, जिससे सरकार भी कमजोर नज़र आजाती है, अब कुछ ऐसे लोगों को पर इन अप कर लेता है अपनी बाते मनवाने के लिए बस हाइजیک् कर लिया, ट्रेन हाइजएक कर लिया, लोगों को कबजे में ले लिया, इस्िएबार सरकार पर दवाब दा बिखे जाता है मतलब कम हो जाता है अतंकवाद का यह सब पाकिस्तानी है अतंकवादि का जर पाकिस्तानी विया चूता नहीं है इसके अंदर कन आतंगवादियों ने कई बार इस्कूल मस्जिद वगर में भुषके लोगों को मारा है तो वो कहते हैं जिस ठाली में ये खाते हैं उसी ठाली में ये छेद भी करते हैं इनका कोई धर्म जाती मजहब नहीं है इनका मजहब सिर्फ और सिर्फ लोगों के अंदर दहसत फैलाना है डर खालाना है यही इनका मजहब है लोगों को परशान करना है मासुमों को मारना है बालातकार करना है यही इनका मजहब है आतंधबाद के चलते लाखों की संपत्ति नश्ट हो जाती है लाखों लोग मासुमों लोगों की जान चली जाती है देखे जहां भी यह बंबी इसके अलावा लाकों मासlike के जानट मारे जाते हैं है जब एक इंसान का बलातकार कर यह इंसान दूसरे इंसान का भरोसा कैसे रहेगा भरोसा खतम हो जाएगा जब हम किसी दूसरे को मारेंगे खून कर देंगे तो दूसरा लोग देखेगा उसका हम पर भरोसा रह पाएगा नहीं रह पाएगा क्योंकि उसका भरोसा मानब जाती इंसानियत से खतम हो जाएगा उठ जाएगा एक आतंकवा अगर उस आतंकवादी संगठन ने ऐसा किया है तो हम भी कर सकते हैं तो यह सब कुछ दुस्परिनाम है आतंकवाद का और आतंकवादियों का सिर्फ और सिर्फ भारत में नहीं पूरे विश्व में आगे की स्लाइड में बढ़ना चाहेंगे आगे का स्लाइड हमारा कहता है देश जो देश के विविल छेत्रों में आतंकवाद का समस्या या रूप अज के समय में देश और विदेश कहने का मतलब है हमारे देश के अलावा और भी बहुत सारे देश है जहां पे आज आतंकवाद की समस्या बनी हुई है आज आतंकवाद सिर्फ भारत की समस्या नही है हमारे परोसी देश और विदेश सभी जगों पर सरकार इससे निपटने के लिए भरपूर कोशिस में लगी हुई है हमारे परोसी देश के अलावा जितने भी और भी देश है अमेरिका बिटेन जपान फ्रांस इंगलाइन चाइना पाकिस्तान बंगलादेश भुटान आज तक का सबसे बड़ा अतंकवादी हमला अमेरिका के वर्ल्ट्रेड जयन करका है अब को मैंने वर्स committed के बारे में लिए ओधी आपने विडियोज को नहीं देखा तो जरूर देगे क्योंकि आज वमारा टॉपिक है वो आतंकवार है, सिफ और सिफ हम आपके सिलेवस को हिट कर रहे हैं, बेस्किली हम लोग यहां पर आज आज आपको सिफ और सिफ सिलेवस के चीजों को पढ़ा रहे हैं, लाकि मैंने चेप्टर के सारे वीडियो इस डिटेल्स में बना रखे हैं, यादि आपने उन्हें नहीं देखा तो जरूर देखे हैं, वो आपको दीप नॉलेज देगा और यह आपको एक्जाम के लिए नॉलेज देगा, देखें, 11 सिकंबर 2001 में विसु का सबसे सक्ति साली डेश के सबसे ऊची इमारत पर असामा बिल्लादेन आतंकवादी हाल दियो, अरिक इसी कह बरूर्ड ट्रेप सिंटर हंले के नाम से भी जानते हैं, आतंकवादी हालों, असामा बिल्लादेन ने जिसके चलते लाखों का नुक्सान हुए, और हजारों लोग मल्वे में हजारों लोग मलवे के अंदर दब के मर गए और इसे दुनिया का आज तक का सबसे बड़ा आतंकवादी हमला कहा जाता है जो दुनिया के सबसे मजबूत देश संयुत राज अमेरिका के पे किया गया था 2015 में पाकिस्तान आतंकवादीयों का जनक है जननी है माता है यह जितने हरामी आतंकवादी है इन सभी का मा कह लिजिए बाप कह लिजिए हाला कि यह मा बाप से तो नहीं जरी दोगले होते हैं तो इनका नसल का कोई भरोजा नहीं होता यह बे नसली होते हैं इनका नसल ही नही तो देखे 2015 में पाकिस्तान के कराची के स्कूल में कुछ आतंगवादी गुस गया, इन सालों के तो घर में जो पैदा करते हैं आतंगवादी इनके बच्चों को नहीं छोड़ रहे हैं, यह अपने घर में आतंगवाद सहला रहे हैं और उन्होंने अंधाधूल बोलिया चला कहां स्कूल में जाके जिससे कई बच्चे और टीचर मारे गई, स्कूल में मासूम बच्चों की जान चली गई, स्कूल के अंदर मासूम बच्चों की जान चली गई और सिछकों की जान चली गई, कहां पाकिस्तान के कराची के एक स्कूल में, तो देखें यह संगठन जित के अंदर में भय और डर ठालाना पाकिस्तान का आतंकवाद में सबसे बड़ा हांत है दुनिया जानता है कि अगर कही आतंकवाद ही पल रहा है तो वह पाकिस्तान पाकिस्तानी एक देश ही नहीं है वो तो खुद ही आतंकवाद संगटन है लेकिन खुद पाकिस्तान इसके द एक्स्पेरिमेंट करते हैं पाकिस्तान के भोली-भाली जन्ताओं के बीच में कि आज हमने जो बंब बनाया है वो फोर के देखते हैं कि इतने पाकिस्तानी से मारे जाते हैं चनलना हैंगे आपको आतंक बाद हाथ में भारत अपने भारत के अंदर भी बहुत सारे आतंक बाद हामले होए हैं खासकर इसमें सबसे ज्यादा हाथ पाकिस्तान का है देखे, 2001 में देश का सबसे सुरक्षित इमारत, हमारे भारत देश की बात कहना है, ध्यान समझेगा, 2001 में भारत का सबसे सुरक्षित इमारत, संसत भवन में दिन दाहारे आतंकबादी गुस गए, हमारे भारत के संसत भवन में आतंकबादी गुस गए, पुलिस एबं सुरक् अच्छा कर्मियों के द्वारा लंबा मुठ भेर चला लेकिन इसके बाद आतंगवादियों को मार गिराया गया इस दौरान पूरी संसद में दहसत का महौल था चारों तरफ अफरा तफरी मज़ गई सुहाविक सी बात है कहीं पर आतंगवादी गुज्या है गोली लोगों के बीच में यह डर्ग पैलता रहें 2006 में क्या हूद मुंबई के लोकल ट्रेन को निशाना बनाया गया मुंबई के लोकल ट्रेन तो अपको पता है बूधे मासूम लोग मतलब जिनका कोई दोस नहीं है उनको मार के क्या फायदा मिलता है अब माई का दूर पिया है तुम अगर मर्द है मर्द तू हो गाहि नहीं तो चुछक्का है दोगला है तू तो तू जाके हमारे अरमी से भिड़ना तेरे पिछवाड़े में ना डंडा कर दिया उसने पिर नाम बदल तुम बोले बाले नागडी के सामने आंके क्यों अपना सक्ती बढ़ रहा है निहत्ये के सामने बच्चे को बच्चो मार रहा है वह छोटे चोटे मासून बच्चे वह टेलीं से ऑफिस जाने वाले लोग जिने कुछ पता नहीं है जो यह सोच नहीं है तुम्हें वाकई में तुम्म मर्द हैं वाकई में तुम्हें उद्ध करने का सफ़ाइ ओब बौरॉडर पे यह समस्या जो है वही पर हमारा इंडियन आर्मी समाधहान कर देगा और ज्यादा समय भी नहीं लगाएगा हाला कि कई बार तुम लोग मूझ की खा चुके हो लेकिन ठेथर और ठुथरेष्ट में अंतर होता है तुम लोग महा ठुथरेष्ट हो तुम्हें कितना बार भी लाथ माला जाएगा तुम्हारे समझ में यह बातने नहीं आएगी लेखिए अब इसमें मुंबई में जो बं शुओं ब्लाश्ट हुआ लोकल ट्रेन से बहुत सारे लोग मारे गया बहुती निर्मम तरह से इन्हें मैंने आपको एक फोटो दिखाया दासुलबात में ताज होटल के बारे में यहां पे आतंगवादी घुश गए और कई दिनों तक लोगों को बंदी बना कर रखा आतंगवादी अपनी मा में पूरी करवाना चाहते थे और लंबी मुठवेर के बाद जब हमारे पुलिस कर्म चार साल उसे रक्के क्या कर रहे थे ? क्यों रख Leban 4 साल ? अंदर सपर्ट थोग दिये होते ही दर पहलाओ अगर हमारे अंदर डर पहला रहर है ना तंगवादी घॹवित कर रहा है हमारे पुलिस को हमारे आर्मी को उससे धुगूना डर उससे धुगूना भय tussen के अंधर धरन तो एक बार हाथ खोल के देख तू पता नहीं पाकिस्तान का नारा खोल देंगे ऐसी सकती है हमारे इंडियन आर्मी के भी लेकिन कहीं नहीं हमारे इंडियन आर्मी की मजबूरी है कि वो सरकार के दवाम में हैं सरकार के नियमों के खिलाप नहीं जा सकते हैं एक बार अगर उ नहीं रहेगा, क्योंकि अगर वो आतंकबादी होके डर फैला सकते हैं, तो हमारे इंडिया नारणी उनके अंदर कितना भै फैला देगी, ये बात आप साधर अगर भारतिये हैं, तो समझ सकते हैं, और ये एक सच्चा भारतिये बहुत अच्छी तरके से समझ सकता है, आगे क आतंकबादी हमला होता है, 1999 में कारगीर की रहा इसी का रूपता, कारगीर का रहा है, 1999 याद रखिएगा, इसी का रूपता, पाकिस्तान की तरब से सुरू हुआ था, ये पाकिस्तान में सुरू आज किया था, अगाज किया था, और अंत किसमें किया हमारे भारतिये आर्मि माना जाता है भारत में 14 फरबड़ी 2019 को पुलवामा अतंकवादी हामला हुआ सभी में सुना होगा बहुत हाल में हुआ है 2019 में हुआ है पुलवामा अतंकवादी हामला हुआ इस हमले में 40 जवान सहीद हो गए 40 इंडिया नार्मी CRPF के जवान सहीद हो गए खतम हो गए, अनेक जवान गंधी रूट से घायल हुए, किसी का हाथ दिशित हो गया, किसी का पैर दिशित हो गया, कोई अपहं हो गया, विग्लांक हो गया, 2007 में हैदराबाद की मक्का मजजीर में आतंकबादी भी स्पोर्ट हुआ, इस भी स्पोर्ट में 11 लोगों की मौत हो गई, 13 माई 2008 को जैपुर के सिल सिलेवार बंबिश्पोर्ट वा जिसमें 60 लोग मारे गए, 68 लोग मारे गए जैपुर में, जनवरी 2008 को रामपुर में CRPF के जवानों पर आतंकवादी हमला हुआ, इस हमले में 8 जवान सही दुए, ये सारे वो पॉइंट है, जो हमारे भारत में हु के बारे में अगर बताना सुरू कर दू, तो ऐसे किताबे लिख जाएंगी, पुरा किताब भर जाएगा, तो कि अक्सर ऐसी घटनाएं होती रहती है, और ये तो वो डाटा है, जिसमें 50, 60, 70 लोग मारे गएते, दो लोग, चार लोग तो आये दिन, एक दिन, दो दिन हो जाएगा, क्योंकि फिर आतंकवादियों के मन में एक डड़ बैठ जाएगा, कि यहां का आर्मी बहुत इस्टिक्ट है, वो बात नहीं करता, वो सीधा ठोक देता है, तो इस तरह से आपने देखा कि आपके इस चेप्टर में आने वाले आतंकवाद के सारे पॉइंट्स मैंने आपको सही तरीके समझा दिया, थोड़ा आज मैं भी उग्र हो गया था, थोड़ा मैं उग्र तरीके से पढ़ाया हूँ, उसके लिए माफी चाहता हूँ कि जब बात भारत देश की आती है, और भारत देश के मान और प्रतिष्ठा की आती है, तो थोड़ा मेरा भी जानकारी है, वीडियो पहसंद आई होगी, यदि वीडियो पहसंद आती है, तो वीडियो को лайक करें, चैनल बे अज़ पहली बारा है, तो चैनल को सबस्क्राइब करें, हम फिर आपके सास्त हुपरू होंगे, अगले वीडियो, अगले टॉपपि के सा σाथ, तब तक के लिए जायत दीजिए धन्यों